हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग आज अरे पढ़ते हैं। और अगर आपका अरे में कुछ भी डाउट है, अगर आपने एक या दो वीडियो जो भी मैं अरे में अपलोड करने वाला हूँ, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ये मैं गारंटी देता हूँ। चाहे अरे को आपको पॉइंटर के साथ में यूज़ कर रहे हो या नॉर्मल तरीके से यूज़ कर रहे हो, हर एक चीज़ मैं बेसिक से लेके अरे का जो एडवांस वर्जन तक है पूरा कॉन्सेप्ट मैं क्लियर करूँगा यहाँ पर। ओके, तो चलिए हम सबसे पहले अरे को पढ़ते हैं। तो I hope कि आपने आपको अरे का बेसिक नॉलेज तो होगा ही, क्योंकि अगर आपने आप c++ पढ़ रहे हैं तो सी का आइडिया तो आपको, सी तो आपको पढ़ना ही चाहिए। ओके, तो अरे का डिक्लेयर किस तरह से करते हैं वो सारी चीज़ें मैं बात नहीं करने वाला हूँ। तो हमने यहाँ पर क्या किया कि एक अरे बनाया है, जैसे हमने लिखा इंट मार्क्स ऑफ फाइव, उसमें हमने कुछ वैल्यू इनिशियलाइज कर दिया है। तो इस तरह से ये memory structure आप इसको समझिए यहाँ पर जो हमने बनाया है, ठीक। तो ये मार्क्स क्या है, अरे का नाम है, और उसमें हमने पांच ब्लॉक्स बनाए हैं, तो ये पांच ब्लॉक्स बन गए। और हर एक ब्लॉक का इंडेक्स नंबर होगा और हर एक ब्लॉक का एड्रेस भी होगा। अरे के बारे में हमें ये बात बहुत अच्छी तरह से पता है कि जो अरे होता है उसको मेमोरी हमेशा सीक्वेंशियल मैनर में ही मिलती है, यानी कि हर एक ब्लॉक कंटिन्यूअस मैनर में ही उनको मेमोरी मिलती है। इसीलिए आप अगर अरे के जो ब्लॉक्स हैं उनका एड्रेस हमने लिखा है, अगर आप उस पर गौर करें तो यहाँ पर देखें कि एक पैटर्न फॉलो हो रहा है उनके एड्रेस में। यहाँ पर क्योंकि हमने इंटीजर टाइप का अरे बनाया है, तो अगर पहले वाले ब्लॉक का एड्रेस वन थाउजेंड मानो तो दूसरे वाले ब्लॉक का एड्रेस होगा वन थाउजेंड फोर, तीसरे वाले ब्लॉक का एड्रेस होगा वन थाउजेंड एट, ट्वेल्व, सिक्सटीन। तो एड्रेस में एक पर्टिकुलर पैटर्न फॉलो हो रहा है। अब यहाँ पर आप समझिए एक बात कि वन थाउजेंड के बाद वन थाउजेंड फोर आ गया, तो one thousand one, one thousand two, one thousand three जो मेमोरी लोकेशन है वो कहाँ गया। तो मैं आपको बताऊं कि जब भी आप इंटीजर टाइप के वेरिएबल्स बनाते हैं, इंटीजर टाइप के जो ब्लॉक होते हैं वो फोर बाइट्स की मेमोरी को कंज्यूम करते हैं, है ना। हमारा जो रैम है वहाँ पर उनको मेमोरी मिलती है। रैम को आप समझिए कि वो बहुत सारे बाइट्स का कलेक्शन है और हर एक बाइट्स का एड्रेस है। लेकिन इंटीजर वेरिएबल को स्टोर करने के लिए हमें फोर बाइट्स की मेमोरी चाहिए, तो इसलिए जो one thousand, one thousand one, one thousand two, one thousand three है वो इस वन को स्टोर करने में कंज्यूम हो गया। तो जो अगले ब्लॉक का एड्रेस हमने दिखाया है इसीलिए क्या दिखाया है, वन थाउजेंड फोर दिखाया है।
अब इस फोर को भी स्टोर होने के लिए फोर बाइट्स की मेमोरी चली गई, तो इसलिए अगले ब्लॉक का हमने एड्रेस क्या दिखाया है, वन थाउजेंड एट दिखाया है। तो ये हमने आपको पिक्टोरियल फॉर्म में दिखाने के लिए इस तरह से लिखा है ताकि आपको समझ में आए। और अगर आप एक्चुअल में जो ये पहला वाला ब्लॉक है, एक ब्लॉक चार बाइट्स को मिलके बना है, और यहाँ पर हमने बहुत अच्छी तरह से दिखाया है आप। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर हमने क्या बनाया है कि एक ही ब्लॉक को चार पार्ट में डिवाइड किया है, वन टू थ्री फोर। तो ये चार बाइट्स हैं और हर एक बाइट का अपना कुछ ना कुछ एड्रेस है। अब क्योंकि ये सिक्वेंशियल है इसीलिए हमने यहाँ पर दिखाया पहली बाइट का जो एड्रेस है वन थाउजेंड है, दूसरी बाइट का एड्रेस वन थाउजेंड वन है और इसका one thousand two, one thousand three. और जो इस पहले वाले ब्लॉक की पहली बाइट का एड्रेस है उसे हम बोलते हैं अरे का बेस एड्रेस। ओके, तो अगर आपको यहाँ कोई वेरिएबल डिक्लेयर करके पूछे कि इस अरे का बेस एड्रेस क्या है, वन थाउजेंड, तो जब भी हम बेस एड्रेस बोलेंगे मतलब अरे के पहले ब्लॉक के पहली बाइट का एड्रेस होता है, है ना। तो इस तरह से एक एक ब्लॉक जो है वो चार चार बाइट्स को मिला के बना है, क्योंकि जो इंटीजर वेरिएबल है वो चार बाइट्स की मेमोरी कंज्यूम करते हैं। तो इसलिए यहाँ पर इनके एड्रेस को आप यहाँ पर गौर करिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि आप अगर एड्रेस में वैल्यू को रखना चाहते हैं, ये मतलब जो ब्लॉक्स आपने बनाया है अगर इसमें आपको वैल्यू को रखना है तो यहाँ पर हमारे पास है इंडेक्स नंबर, दूसरा है एड्रेस। तो हम चाहें तो इंडेक्स नंबर, इंडेक्स का भी यूज़ करके इसमें हम वैल्यू को रख सकते हैं या वैल्यू को हम रिट्रीव कर सकते हैं। उसी तरह से हम एड्रेस का यूज़ करके भी वैल्यू को रख सकते हैं और वैल्यू को रिट्रीव कर सकते हैं। तो अगर मुझे एड्रेस का यूज़ करके वैल्यू को रखना हो तो हम लोग सिंपल क्या लिखते हैं, अरे का नाम लिखते हैं और जीरो इंडेक्स पर इस तरह से वैल्यू को रख सकते हैं हम लोग, है ना। इसी तरह से अगर मान लीजिए मुझे पहले वाले इंडेक्स पर वैल्यू को रखना है तो इस तरह से हम वैल्यू को रख सकते हैं, कुछ भी वैल्यू हमें रखना है, ये चीज़ें आपको आती हैं, है ना। और अगर मुझे पहले अगर इंडेक्स की वैल्यू चाहिए तो हम लिख देते हैं मार्क्स ऑफ जीरो, तो ये पहले वाले ब्लॉक का वैल्यू मिल जाता है। जब हम लिखते हैं मार्क्स ऑफ वन तो ये वन इंडेक्स नंबर वाले ब्लॉक का हमें वैल्यू मिल जाता है। तो इस तरह से हम लोग अरे में वैल्यू को रखते हैं और वैल्यू को रिट्रीव कर सकते हैं, करते हैं। लेकिन जब हम इंडेक्स का यूज करते हैं तो, है ना, तो अगर मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं यहाँ पर मार्क्स ऑफ फाइव, तो यहाँ पर हमने क्या रखा है, वो बना लिया है। अब लेट से मैं यहाँ पर एक लूप लगा रह रहा हूँ, लेट से I equal to zero to I less than five I plus plus, और मैं क्या करूँगा यहाँ पर सी इन लगाऊंगा। सी इन में मैं क्या लिखूँगा, मार्क्स ऑफ आई। तो क्या होगा, जो भी हम वैल्यू यहाँ पर रखेंगे कहाँ चली जाएगी, इस अरे में चली जाएगी। और उसी तरह से अगर मुझे प्रिंट करना है उन वैल्यूज़ को तो यहाँ पर मैं सी इन की जगह पर लगाऊंगा क्या, सी आउट।
और मार्क्स ऑफ आई की वैल्यू को मैं प्रिंट करूँगा और मैं यहाँ पर इंडल लगा दूंगा। ओके, तो हमने यहाँ पर यूज़र से इनपुट लेने के लिए प्रोग्राम लिखा है, राइट। और ये देखिए हमारा प्रोग्राम रन हो रहा है। I was not declared in this scope, सही बात है, आई को तो हमने डिक्लेयर ही नहीं किया। तो देखिए हमने प्रोग्राम को रन कर दिया फिर से, और आप यहाँ पर देखिए, अ, क्या होगा। अब हमने कोई मैसेज तो दिया नहीं था, तो मैं यही वैल्यू इंटर कर देता हूँ। ओके, मैंने इंटर कर दिया और ये वैल्यू पहले हमने फाइव वैल्यू इंटर किया और उसके बाद देखिए one two three four five हमारी वैल्यू प्रिंट हो गई है। तो इस तरह से हम यूजर से इनपुट लेकर के अरे में वैल्यू को रख सकते हैं और वैल्यू को रिट्रीव कर सकते हैं। अब अगर हमें यूजर से इनपुट नहीं लेना है, इनिशियलाइज करना है एक एक वैल्यू, तो आप marks of zero equals to five कर सकते हैं। तो जीरो इंडेक्स पर क्या चला जाएगा, फाइव चला जाएगा। और उसके बाद हम वैल्यू को प्रिंट कर रहे हैं, लेकिन हमने हर एक ब्लॉक की वैल्यू को प्रिंट कर दिया, जबकि हमने हर एक ब्लॉक में वैल्यू को रखा नहीं है। पहले वाले ब्लॉक में वैल्यू को रखा, लेकिन हम प्रिंट कर रहे हैं हर एक ब्लॉक। तो पहले वाले में हमने फाइव रखा था, फाइव है, बाकी तो गार्बेज वैल्यू कुछ आ रही है, है ना। तो ये नॉर्मल होता है अरे का जब हम यूज़ करते हैं तो। लेकिन ये तो बहुत सिंपल है, हम लोग इसमें पॉइंटर के कॉन्सेप्ट को समझते हैं, ठीक है। अब अगर पॉइंटर का कॉन्सेप्ट आपको समझना है तो मैं आपको बताता हूँ, कुछ और समझिए आप। पहले तो मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से, ओके। और मैं क्या करता हूँ, मैं इसको भी हटा देता हूँ यहाँ से, ओके। तो अब आप यहाँ पर समझिए कि ये जो मार्क्स है ये एक पॉइंटर है c++ में। ये जो मार्क्स है ये एक पॉइंटर है और ये क्या करता है कि पहले वाले ब्लॉक का एड्रेस इसमें होता है। क्या होता है, पहले वाले ब्लॉक का एड्रेस, बेस एड्रेस। जब मैं एड्रेस बोलूँगा तो आप बेस एड्रेस समझिए। तो क्या है कि मार्क्स एक पॉइंटर है जिसमें क्या है, पहले वाले ब्लॉक का एड्रेस, यानी कि क्या है, वन थाउजेंड है। और अगर पहले वाले ब्लॉक का एड्रेस वन थाउजेंड है जो मार्क्स में है, तो अगर मैं मार्क्स की डी रेफरेंसिंग कर दूं तो क्या मुझे वन मिल जाएगा? बिल्कुल, क्योंकि इस वाले ब्लॉक का एड्रेस जो वन थाउजेंड है कहाँ पर है, इस मार्क्स में है, और ये एक पॉइंटर है। तो अगर मैं इसकी डी रेफरेंसिंग कर दूं, इसके पहले स्टार लगा दूं, तो हमें ये वाला वैल्यू जो कि वन है मिल जाना चाहिए, है ना। तो मैं एक काम करता हूं, यहाँ पर मैं वैल्यू को लेट से इनिशियलाइज कर लेता हूँ।
है ना। और अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लगाता हूँ सी आउट और मैं क्या लिखता हूँ, स्टार मार्क्स लिख देता हूँ। सिंपली हमने लिखा है स्टार मार्क्स, तो मार्क्स में जो भी एड्रेस था पहले वाले ब्लॉक का एड्रेस, उसकी हमने डी रेफरेंसिंग कर दी। और ये बात तो हमें पता है कि डी रेफरेंसिंग जब भी हम एड्रेस का करेंगे तो जो भी उस एड्रेस पर वैल्यू होगी वो हमें मिल जाएगी। तो हमने सी आउट करके प्रिंट कर दिया। तो देखिए यहाँ पर क्या है, वन प्रिंट हो गया है, है ना। अच्छा, अब आप एक बात और समझिए, यहाँ पर अगर मुझे इस वाले ब्लॉक का एड्रेस मिल जाए, यानी कि इस दूसरे वाले ब्लॉक का एड्रेस, अगर मुझे इस दूसरे वाले ब्लॉक का एड्रेस मिल जाए जो कि हमने कंसिडर किया 1004, तो हम ये दूसरे ब्लॉक की भी वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं। अगर मुझे इसका एड्रेस मिल जाए तो हम इसकी, इसके, इसका भी वैल्यू एक्सेस कर सकते हैं। तो ये पॉइंटर का कॉन्सेप्ट जो होता है कि आप इस बेस एड्रेस जो कि इस मार्क्स में है, आप इस बेस एड्रेस का यूज़ करके किस तरह से अगली ब्लॉक का भी एड्रेस निकाल सकते हैं, है ना। और उसको समझने के लिए आपको आना चाहिए क्या, अरिथमेटिक, या आप कह लें कि हाँ अरिथमेटिक ऑफ पॉइंटर, या पॉइंटर्स अरिथमेटिक्स बोला जाता है। पॉइंटर्स अरिथमेटिक, पॉइंटर का अरिथमेटिक मतलब अगर आप पॉइंटर्स में, यानी कि जैसे यहाँ पर क्या है, मार्क्स है, मार्क्स क्या है, एक पॉइंटर जिसमें एड्रेस है, तो एड्रेस के साथ में अगर आपको अरिथमेटिक ऑपरेशन यानी कि addition, multiplication, subtraction, division perform करना है तो आप किस तरह से करेंगे, तो वो चीज़ें आपको आनी चाहिए। और अगर वो चीज़ें आपको आ गई तो फिर आप इस मार्क्स का यूज़ करके आप दूसरे वाले ब्लॉक का, तीसरे वाले ब्लॉक का, इनफैक्ट किसी भी ब्लॉक का एड्रेस आपको मिल सकता है। और अगर आपको एड्रेस मिल गया तो सिंपली आपको इस, उसकी डी रेफरेंसिंग करनी है, और अगर आपने डी रेफरेंसिंग कर दिया तो वो वैल्यू आपको मिल जाएगी, है ना। तो आपको यहाँ पर, अ, पो-, अ, पॉइंटर्स अरिथमेटिक का कॉन्सेप्ट समझना होगा और उसको हम लोग अपने अगले वीडियो में देखेंगे। Thank you.